वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने गुरुवार को लोकसभा में भारतीय अर्थव्यवस्था पर श्वेत पत्र पेश किया। वित्त मंत्री अपने अंतरिम बजट भाषण में घोषणा की थी कि सरकार 2014 तक यूपीए शासन के 10 वर्षों में आर्थिक कुप्रबंधन को रेखांकित करते हुए अर्थव्यवस्था पर एक श्वेत पत्र लाएगी। उन्होंने कहा कि अब यह देखना होगा है कि हम 2014 तक कहाँ थे और अब कहाँ हैं। विदेश मंत्रालय ने गुरुवार को कनाडा के चुनावों में भारतीय हस्तक्षेप को निराधार करार देते हुए खारिज कर दिया। विदेश मंत्रालय ने कहा कि कनाडा उल्टा भारत के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप कर रहा है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने गुरुवार को साप्ताहिक प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए कहा कि उन्होंने विदेशी हस्तक्षेप की जांच कर रहे कनाडाई आयोग के बारे में मीडिया रिपोर्ट देखी है। सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को उस कानूनी सवाल पर अपना आदेश सुरक्षित रखा कि क्या राज्य सरकार को आरक्षण के लिहाज से अनुसूचित जाति एससी और अनुसूचित जनजाति एसटी में जातियों के उपवर्गीकरण का अधिकार है। मुख्य न्यायाधीश सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ के नेतृत्व वाली सात न्यायाधीशों की संविधान पीठ ने सभी अधिवक्ताओं की दलीलें सुनी, जिसमें ईवी चिन्नैया फैसले की समीक्षा की मांग की गई। कांग्रेस के बाद भारतीय जनता पार्टी भी विश्वासमत को लेकर सजग हो गई है। बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व ने पार्टी विधायकों को दो दिन के लिए बोधगया पहुंचने का फरमान सुनाया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह 10 फरवरी को भाजपा विधायकों को दो घंटे वर्चुअल ट्रेनिंग देंगे। अगले दिन यानी 11 फरवरी को बोधगया से वापस लौटने को कहा गया है। बिहार के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने राजद नेता भाई वीरेंद्र के खेला होगा वाले बयान पर प्रतिक्रिया दी है। सम्राट चौधरी ने कहा है कि पिछले एक हफ्ते से तो आरजेडी की बोल नहीं निकल रही है। इन सब लोगों ने नंगा नृत्य किया है। मैं सबकी फाइल खोलूंगा। एक एक मामले में जांच कराने का काम किया जाएगा। ओपन एक्सेस के तहत मार्च 2016 में एक समझौता हो जाने के बावजूद बिजली की आपूर्ति जनवरी 2017 से शुरू हो पाई, जिसका मुख्य कारण एबीटी मीटर के प्रावधान में देरी थी। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कैग की 2022 में संसद में पेश की गई रिपोर्ट के अनुसार ओपन एक्सेस की तरफ शिफ्ट होने में देरी की वजह से बिजली खरीद पर पचहत्तर दशमलव एक शून्य करोड़ रुपए का अतिरिक्त खर्च हुआ। देहरादून से लगभग 30 किलोमीटर दूर स्थित डोईवाला ब्लॉक की बड़कोट ग्राम पंचायत की आबादी करीब 9000 है। यहाँ लगभग 1300 परिवार रहते हैं। 33 वर्षीय सरिता देवी वर्ष 2019 में प्रधान बनी। तब पंचायत घर खस्ताहाल था। गांव में सफाई की कोई व्यवस्था नहीं थी। पेयजल की भी किल्लत रहती थी। न सड़कें दुरुस्त थीं, न पथ प्रकाश की व्यवस्था ही थी। पाकिस्तान में हो रहे आम चुनाव के बीच Pakistan Muslim League Nawaz PMLN supremo Nawaz Sharif ने गुरुवार को मतदाताओं से नेशनल असेंबली में उन्हें बहुमत देने का आग्रह किया। पूर्व पीएम नवाज शरीफ ने जनता से आग्रह किया कि वे बाहर आएं और मतदान करें। उन्होंने कहा कि देश में स्थिरता लाने के लिए एक दलीय बहुमत की आवश्यकता है।
रामलला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर स्वामी प्रसाद के बयान पर सपा नेता मनोज पांडे ने कहा, स्वामी प्रसाद जो भी कह रहे हैं, मैं उस पर कोई टिप्पणी नहीं करूंगा। जो व्यक्ति अपना मानसिक संतुलन खो चुका है, वह ऐसे ही बोलता रहेगा। पार्टी ने उन्हें कई बार कहा है, लेकिन अगर कोई विक्षिप्त व्यक्ति पार्टी का निर्देश नहीं सुन रहा है तो कोई कुछ नहीं कर सकता। पंजाब के बरनाला में बड़बर टोल प्लाजा पर तोड़फोड़ करने वालों पर पुलिस ने एक्शन शुरू कर दिया है। यूट्यूबर भाना सिद्धू और लखा सिधाना सहित कई समर्थकों पर पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर मामले की कार्रवाई शुरू कर दी है। बता दें, ब्लॉगर भाना सिद्धू पर पहले ही महिला ट्रैवल एजेंट को धमकाने और पैसे मांगने का आरोप दर्ज है। मोहम्मद शमी इन दिनों टखने की चोट से उबरने में जुटे हुए हैं। शमी ने वर्ल्ड कप 2023 के बाद से कोई अंतर्राष्ट्रीय मैच नहीं खेला है। शमी ने एक इवेंट में हिस्सा लिया जहां उनसे पूछा गया कि इस समय दुनिया का सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज कौन है। मोहम्मद शमी ने इसका जवाब दिया और साथ ही दुनिया के सबसे खतरनाक बल्लेबाज व सर्वश्रेष्ठ कप्तान का नाम भी बताया। ऑस्ट्रेलिया और वेस्टइंडीज के बीच तीन मैचों की टी बीस आई सीरीज से पहले कंगारू टीम की मुश्किलें बढ़ गई हैं। कंगारू टीम के कप्तान मिचेल मार्श कोरोना संक्रमित पाए गए। हाल ही में मिचेल को लेकर एक बड़ा अपडेट भी सामने आया है। बता दें कि कोविड पॉजिटिव होने के बावजूद मिचेल पहला टी मैच खेलते हुए नजर आएंगे। सोहा अली खान बॉलीवुड की जानी मानी अभिनेत्री हैं। वह एक एक्ट्रेस होने के साथ साथ राइटर भी हैं। उन्होंने अभी तक कई बुक भी लिखी हैं। अब हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान एक्ट्रेस ने बताया है कि वह अपनी मां और एक्ट्रेस शर्मिला टैगोर की बायोग्राफी लिखने की इच्छुक हैं। हालांकि एक्ट्रेस का कहना है कि यह उनके व्यक्तित्व के सभी पहलुओं के साथ न्याय करेगा या नहीं। 16 जून 2023 को को सिनेमाघरों में रिलीज हुई फिल्म आदिपुरुष काफी विवादों में रही थी। इस मूवी में प्रभास और कृति सेनन के अलावा सैफ अली खान भी नजर आए थे। मूवी के किरदार और डायलॉग्स की लोगों ने जमकर आलोचना की। अब हाल ही में अभिनेता सैफ अली खान ने इस पर चुप्पी तोड़ी है और इसकी असफलता पर बात की है। अभिषेक कुमार और मनारा चोपड़ा ने बिग बॉस सीजन 17 के खत्म होते ही फैंस को बड़ी खुशखबरी दी है। ये दोनों पहली बार स्क्रीन स्पेस शेयर करने जा रहे हैं। अभिषेक मनारा के गाने सांवरे के पोस्टर के बाद अब दोनों ने अपने फैंस को ये भी बताया कि उनके गाने का टीजर 9 फरवरी को कितने बजे रिलीज किया जाएगा। भिक्षावृत्ति मुक्त भारत के लक्ष्य को पूरा करने के लिए समान सर्वेक्षण और पुनर्वास दिशानिर्देशों के अनुसार निगरानी सुनिश्चित करने के लिए सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा फरवरी के मध्य तक एक राष्ट्रीय पोर्टल और एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया जाएगा। मालूम हो कि कोझिकोड, विजयवाड़ा, मदुरै और मैसूर ने पहले ही अपना यह सर्वेक्षण पूरा कर लिया है। अरब सागर में नौसेना की कार्रवाई चल रही है।
भारतीय नौसेना का युद्धपोत आईएनएस सुमित्रा अरब सागर में कोच्चि से 700 समुद्री मील पश्चिम में सोमाली समुद्री डाकुओं द्वारा अपहृत मछुआरों को बचाया। लगभग सत्रह क्रू सदस्यों वाले ईरानी मछली पकड़ने वाले जहाज एमवी ईमान को सोमाली समुद्री डाकुओं ने अपहरण कर लिया था। कर्नाटक में मांड्या जिले के केरागोडु गांव में रविवार को उस समय तनाव पैदा हो गया जब अधिकारियों ने 108 फुट ऊंचे स्तंभ से हनुमान ध्वज उतार दिया। इस घटना के बाद राज्य में सरकार और विपक्ष के बीच राजनीतिक विवाद शुरू हो गया। सिद्धारमैया ने बीजेपी और जेडीएस पर हमला बोला। उन्होंने विपक्षी दलों पर लोगों को भड़काने की कोशिश करने का आरोप लगाया। अब मालदीव की संसद में बहुमत रखने वाली मुख्य विपक्षी पार्टी एमडीपी राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू पर महाभियोग चलाने के लिए एक प्रस्ताव पेश करने की योजना बना रही है। चीन समर्थक राष्ट्रपति के मंत्रिमंडल के सदस्यों से मतभेदों को लेकर सरकार समर्थक सांसदों और विपक्षी सांसदों के बीच रविवार को संसद में झड़प होने के एक दिन बाद यह घटनाक्रम सामने आया है। जॉर्डन में टॉवर 22 नामक सैन्य चौकी पर एक ड्रोन हमले में कम से कम तीन अमेरिकी सैनिक मारे गए और दर्जनों घायल हो गए। एक अमेरिकी अधिकारी ने कहा कि यह हमला मध्य रात्रि में सीरिया सीमा के निकट एक छोटी चौकी टावर 22 पर किया गया है। सैनिकों के आवासीय ठिकानों में ड्रोन हमला हुआ जिससे बड़ी संख्या में सैनिक घायल हुए हैं। पुतिन को राष्ट्रपति चुनाव में एक नेता बड़ी चुनौती पेश करने को तैयार है, जिसे हजारों रूसी भी समर्थन दे रहे हैं। पुतिन को टक्कर देने को तैयार ये नेता 60 वर्षीय बोरिस नादेजदीन हैं। ये स्थानीय विधायक और शिक्षाविद भी हैं। आगामी राष्ट्रपति चुनाव में राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के खिलाफ वे बड़ी चुनौती खड़ी कर सकते हैं। विदेश कार्यालय ने कहा कि अतिरिक्त विदेश सचिव राह हयात ने रविवार देर रात नूर खान हवाई अड्डे पर अब्दुल्लाहियन का स्वागत किया। यह यात्रा ईरान द्वारा पाकिस्तान सीमा क्षेत्र पुंजगुर के अंदर आतंकवादियों के कथित ठिकानों को एक तरफा निशाना बनाए जाने के बाद हो रही है। विदेश मंत्री अब्दुल्लाहियन विदेश मंत्री जिलानी के साथ गहन बातचीत करेंगे और प्रधानमंत्री अनवारुल हक काकर से मुलाकात करेंगे। इंग्लैंड के खिलाफ पांच मैचों की सीरीज में भारत को दोहरा झटका लगा है। सरफराज खान को टीम इंडिया में डेब्यू करने का मौका मिला है। केएल राहुल और रविंद्र जडेजा टीम से बाहर हो गए हैं। इस बीच सरफराज की डेब्यू पर एक्स पर लोगों ने खुशी जताई है और खिलाड़ी को बधाई दी है। दूसरे टेस्ट मैच के आगाज से पहले भारतीय टीम को दोहरा झटका लगा है। टीम के स्टार ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा और केएल राहुल विशाखापट्टनम में खेले जाने वाले दूसरे टेस्ट से बाहर हो गए हैं। जडेजा को हैमस्ट्रिंग इंजरी के चलते बाहर होना पड़ा है, जबकि राहुल भी पूरी तरह से फिट नहीं है। इन दोनों की जगह पर सरफराज सौरभ और वॉशिंगटन सुंदर को टीम में शामिल किया है।
आईएलटी बीस इंटरनेशनल लीग टीमें एमआई अमीरात का मुकाबला अबू धाबी नाइट राइडर्स से हुआ। इस दौरान एमआई ने पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। ट्रेंट बोल्ट ने नाइट राइडर्स की पारी के दौरान एक हाथ से शानदार कैच लपका जो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। बोल्ट ने एक लंबी डाइव लगाकर जमीन पर रोल होते हुए ये कैच लिया। बिग बॉस सत्रह की ट्रॉफी तक का सफर मुनव्वर फारूकी के लिए मुश्किलों भरा रहा। उनकी पर्सनल लाइफ की नेशनल टीवी पर धज्जियां उड़ गई। हालांकि मुनव्वर का साथ उनके फैंस नहीं छोड़ी और विनर बनने तक उनके साथ खड़े रहे। बिग बॉस सत्रह के घर में आयशा खान ने मुनव्वर का कच्चा चिट्ठा खोलने में कोई रियायत नहीं बरती। बिग बॉस सत्रह तीन महीनों तक चला रियलिटी शो बिग बॉस सत्रह आखिरकार बीती रात ग्रैंड फिनाले के बाद खत्म हो गया। इस शो के विनर मुनव्वर बने, लेकिन कुछ लोग एक्ट्रेस अंकिता लोखंडे को विनर बनते हुए देखना चाहते थे। हालांकि ऐसा हुआ नहीं और एक्ट्रेसेस टॉप तीन से बाहर हो गईं। अंकिता के विनर न बनने पर सलमान खान भी हैरान हो गए। अरबाज खान 24 दिसंबर को अपनी गर्लफ्रेंड शूरा खान के साथ दूसरी बार निकाह किया। अरबाज जब से दोबारा दूल्हा बने हैं तो से उनकी चर्चा हो रही है। अब ये चर्चा देर रात बिग बॉस सीजन 17 के ग्रैंड फिनाले स्टेज पर भी हुई। इस दौरान सलमान खान का रिएक्शन भी सामने आया। एक्ट्रेस प्रियंका चोपड़ा के पति निक जोनस हाल ही में मुंबई आए। बीती रात मुंबई से रवाना होते हुए निक जोनस को एयरपोर्ट पर रोक दिया गया। सोशल मीडिया पर निक और उनके भाइयों का वीडियो वायरल हो रहा है। वीडियो में वह टर्मिनल के बाहर खड़े दिखाई दिए। जानिए उन्हें और उनके भाइयों को क्यों रोका गया। फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में सितारों का मेला लगा। 27 और 28 जनवरी को इस कार्यक्रम का पहली बार आयोजन गुजरात के गांधीनगर में किया गया। रणबीर कपूर से लेकर बड़े बड़े सितारों ने जहां अपने परफॉर्मेंस से हर किसी का दिल जीता तो वहीं बारह एथ फेल का इस अवार्ड फंक्शन में बोलबाला रहा।